एक और क्वेश्चन देख लेंगे, बस दो ही क्वेश्चन दूँगा होमवर्क में मैं। यहाँ पे आपको देखो क्या कह रहा था, कॉस्ट प्लस 33%, यानी कॉस्ट पे प्रॉफिट था। एक हम सवाल जो करेंगे, मेरा मन है ये करने का, जिसपे सेल्स के ऊपर दे रखा हो, ठीक है, क्योंकि काफी सारे बच्चों को एक दिक्कत आती है ऐसे सवालों में कि सर आप कई बार तो टेबल वाली लगवा देते हो और कई बार आप टेबल वाली लगवाते नहीं, डायरेक्ट निकाल देते हो, तो हमें कैसे पता चले, वो चीजें देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 7, अब इस सवाल के आंसर में देखोगे तो memorandum debtor account, memorandum petty, तो मेमोरेंडम का मतलब होता है बस हमने वर्किंग नोट में एज अ बना लिया, इसका कोई ऐसा मत समझना कि ये कोई स्पेशल अकाउंट है, जो हमने सीखा है वही है। चलिए <clears throat> क्वेश्चन में देखें, कहता है मॉडर्न शूज स्टोर है एंड ओल्ड एस्टेब्लिश ब्रांच है चंडीगढ़ में, goods invoice to branch 20% profit on sales, ये ध्यान दीजिएगा 20% ये आईपी पे बोल रहे हैं, और पीछे वाले सवाल में किस पे बोल रहा था 20%, आप देखेंगे, या 33 किस पे, कॉस्ट प्लस। तो सारी जानकारी सेल्स सेलिंग प्राइस था और प्रॉफिट किस पे था, कॉस्ट पे, तो हमने परसेंटेज को चेंज किया चाहे हमने कैलकुलेट किया। लेकिन इस वाले सवाल में सारी जानकारी चेक करें तो सर हमारा जो ये भी सेल्स प्राइस पे ही है, ओपनिंग स्टॉक भी invoice प्राइस पे ही है, सर क्लोजिंग स्टॉक देख लेते हैं कहीं दे रखा होगा, यानी ज्यादातर चीजें किस पे, सेलिंग प्राइस पे, और प्रॉफिट भी किस पे कह रहा है, प्रॉफिट किस पे बोल रहा है बताओ, प्रॉफिट भी सेल्स पे बोल रहे हैं। तो क्या अब हमें कन्वर्ट करना है या डायरेक्ट परसेंटेज निकाल लेंगे? हमें सेल्स दे रखा है और परसेंटेज भी किस पे है, सेल्स पे, तो क्या हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा या डायरेक्ट निकाल लेंगे? तो जवाब है सर डायरेक्ट ही निकल जाएगा, इसमें तो हमें कन्वर्ट करने की कोई आवश्यकता नहीं है। पिछले वाले में क्यों हमने कन्वर्ट किया, क्योंकि सेल्स दे रखा था और प्रॉफिट किस पे था, कॉस्ट पे, ये फर्क है, इसलिए मैं ये क्वेश्चन करा रहा हूं आपको। तो ठीक है सर, आगे कहता है profit on sales including the sent cash daily, all expense paid by head office, ये सारी बातें आगे करी गई है। मैनेजर फॉलोइंग आपको कुछ डिटेल है, तो सबसे पहले हम ओपनिंग में डाल लेते हैं क्या क्या है हमें हमारे पास, आप बताते जाइएगा। जैसे कि सबसे पहले स्टॉक कितने का है?
पंद्रह हजार आईपी पे। आईपी लिख लो यहाँ पे, अदरवाइज नहीं लिखोगे तब भी चलेगा। अगला क्या है? डेटर कितना है? नौ हजार। और ये डेटर मैं यहाँ पे भी लिखूंगा टू बैलेंस नौ हजार। इसके बाद कैश इन हैंड, तो कैश कितने हैं? चार सौ, चार सौ। इसके बाद फर्नीचर कितने का है? बारह हजार, बारह सौ। नेक्स्ट क्या है? गुड्स सप्लाइड यानी गुड्स सेंट, बताओ गुड्स सेंट क्या है? अस्सी हजार, ये भी आईपी पे ही है, अस्सी हजार। इसके बाद हेड ऑफिस, तो बाय साइड में आ जाएगा बाय गुड्स रिटर्न एक हजार। इसके बाद डेटर कहाँ आएगा? ये डेटर अकाउंट में, बाय सेल्स रिटर्न, और कितने का? चार सौ अस्सी का, ठीक है। इसके बाद कैश रिसीव फ्रॉम, तो कैश रिसीव कितने रुपए? तीस हजार। और ये दूसरा डेटर में भी आएगा, कैश रिसीव तीस हजार। कैश सेल्स, कैश सेल्स पचास हजार, ये दूसरा कहीं नहीं जाने वाला। क्रेडिट सेल्स डेटर में कितने का? तीस हजार। डिस्काउंट भी डेटर में तीन सौ। इसके बाद expense paid by head office, क्या क्या? To salary, to rent, to stationery, चौबीस सौ, तीन सौ। Petty expense paid by branch manager, paid by branch manager, कुछ ऐसे पेटी एक्सपेंस है जो कि ब्रांच मैनेजर ने पेड किए। अब यहाँ पे पेटी एक्सपेंस तो है नहीं, चलो इसके ऊपर हम देख लेते हैं, इस पे स्टार बनाते हैं, ठीक है। Provide depreciation ten percent per annum, किस पे? फर्नीचर पे, तो by closing, by closing balance. Sir क्या गिवन है हमें? डेटर नहीं, किस पे निकाल रहे थे हम? फर्नीचर।
फर्नीचर था 1200 का, जिस पे 10% 120 लग जाएगा, तो 1200 माइनस 120 कर दोगे तो बाकी क्लोजिंग बढ़ जाएगा, दैट इज 1080। इसके बाद रेंट आउटस्टैंडिंग है, तो ये रेंट आउटस्टैंडिंग कौन सा बचेगा, लास्ट का बचेगा क्लोजिंग। तो जिस तरीके से हमारा एसेट्स का क्लोजिंग इधर आता है, उसी प्रकार से लाइबिलिटी का क्लोजिंग इधर आएगा। तो टू रेंट आउटस्टैंडिंग कितने, 500। सब कुछ हमने लिख लिया। स्टॉक दे रखा है कितने का, 14,000। ईच एंड एवरीथिंग कंप्लीटेड। अब रह गया सर पेटी, कहता है एक्सपेंस पे, सॉरी कहाँ गया petty, petty expense paid by branch manager 280, branch manager ने पेड किए हैं ये, ठीक है। और हमारा सारा काम जो है कहता है all expense paid by head office except petty expense which was meet by branch manager. तो भाई ब्रांच मैनेजर तुम ये पेटी एक्सपेंस जो पेड कर रहे हो, तो तुम्हारे पास कैश का बैलेंस कितना है, 400, जिसमें से तुमने खर्च तो कर दिए कितने, तुम्हारे पास कितने बचे होंगे कैश, कितने बचे होंगे, यानी 4000 थे जिसमें से तुम खर्च कर बैठे हो कौन, क्योंकि अगर हेड ऑफिस देता नहीं ये तो हमारा एज इट इज 4000 क्लोजिंग भी बच जाता, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ब्रांच मैनेजर बोल रहा हम पेमेंट कर रहे हैं, मैंने बोला भाई तेरे पास 4000 तो थे और 280 पेड कर दिए तो कितने बचे, तीन सैंतीस सौ, समझे बात। और आप चाहो तो इसके लिए अकाउंट बनाना, अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं, हम आगे जो इवनिंग वाली क्लास में और भी ढेर सारे अकाउंट बनाएंगे तो उसके साथ चलेंगे। समझ में आई बात आपको? 400 था, अच्छा अच्छा, मैंने 4000 लिख दिया, मैंने 4000 लिख दिया, चलो कितने बचेंगे, 120 बचेंगे, ठीक है, मैंने 4000 लिख, ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। अब सिर्फ क्या, क्या काम रह गया, लोडिंग। सर लोडिंग जब निकालोगे तो किस पे निकलेगा, ओपनिंग स्टॉक पे, बाय स्टॉक रिजर्व, किस पे, ओपनिंग स्टॉक पे। अब सीधा वहां पे देर कितना रखा है, 20%। क्या हमें इस परसेंटेज को कन्वर्ट करना है? नहीं करना, तो सीधा 20% निकालिए। 15 पे 20% 3000 बाय स्टॉक। यही मैं समझाना चाह रहा था इस क्वेश्चन में। गुड्स सेंट 8000 पे 20% 16,000 टू।
स्टॉक रिजर्व क्लोजिंग स्टॉक पे चौदह हजार पे बीस परसेंट अट्ठाईस सौ और to stock reserve goods return पे दैट इज हजार रुपए पे। तो ये समझ में आया सर? पीछे तो आपने बदला था, यहाँ नहीं बदला। पीछे क्यों बदला था? कारण था सारी जानकारी सेलिंग प्राइस पे थी और प्रॉफिट कॉस्ट पे था। यहाँ पे सारी जानकारी सेलिंग प्राइस पे है और प्रॉफिट भी किस पे है, तो हमें कोई परसेंटेज के साथ छेड़खानी नहीं करना, कोई लेट कुछ नहीं करना, सीधा सीधा हमें आंसर निकालना। ठीक है, चलिए अस्सी हजार डेटर का भी टोटल निकालना पड़ेगा। थोड़ा सा हम इसको विजुअल के लिए छोटा कर देते हैं। Thirty nine, thirty nine minus तीस हजार माइनस चार सौ अस्सी, ये आ गया बयासी सौ बीस बाय बैलेंस सी डी। ठीक है, चलिए आ जाइए। अस्सी हजार, एक हजार, तीन हजार, सोलह हजार, ये आ गया वन टू थ्री, इसको टोटल कर लेते हैं पच्चीस छः सौ, one two three four two zero minus पच्चीस छः सौ माइनस अस्सी हजार, चौबीस सौ, बारह सौ, बारह सौ के बाद तीन सौ, पाँच सौ, अट्ठाईस सौ और दो सौ। देखना क्या आ रहा है, दस चार सौ बीस। हाँ दस चार सौ, ठीक है, समझ में आया। इसके अंदर दो पॉइंट था इस क्वेश्चन में जानने वाला, एक तो वो डेटर मतलब कि वो कैश वाला पॉइंट था, और एक प्रॉफिट का परसेंटेज कैसे निकाला जाए। तो अब देखो क्वेश्चन इसमें आपके जो दे रखे हैं ना बुक के अंदर, वो क्वेश्चन नंबर चार है, पाँच है, छः है, सात है और आठ है, जिसमें से हमने छः और सात कर लिया, तो बाकी के तीन क्वेश्चन ये तो ऐसे प्रैक्टिस के लिए, परसेंटेज निकालने के लिए, बाकी पाँच और आठ आप इवनिंग में करके आओगे, और इवनिंग के अंदर हम स्टार्ट करेंगे that is stock debtor system, जो इसका लास्ट मेथड है एक तरीके से देखा जाए तो, स्टॉक डेटर सिस्टम। ठीक है, चलिए कर लीजिए।